हेलो गाइस, तो आज हम डिस्कस करेंगे the canonization जो कि लिखी है John Donne ने। John Donne जैसे कि मेटाफिजिकल पोएट थे और Metaphysical poetry लिखते थे। मैंने आपको बताया था कि Metaphysical poetry होती क्या है। हमने जो चीज़ इमेजिन भी नहीं की सपने में भी, वो वो Poem में लाके रख देते हैं, हम एकदम दंग रह जाते हैं। तो यहाँ भी ऐसी ही कंपेरिजन आएगी। For God sake hold your tongue and let me love, भगवान की खातिर तुम चुप रहो और मुझे प्यार करने दो। और चाइल्ड माई पालसी और माई गाउट, तुम चाहो तो मेरी जो लकवे की बीमारी है तुम उसका मजाक उड़ा सकते हो। माई फाइव ग्रे हेयर्स, मेरे पांच बाल सफ़ेद हो चुके हैं, उसकी मजाक उड़ा सकते हो। और रूइंड फॉर्च्यून फ्लाउट, और मेरा नसीब अच्छा नहीं है ये कह के तुम चिढ़ा सकते हो मुझे। विथ वेल्थ योर स्टेट, अगर तुम्हें एक अच्छा शासन खड़ा करना है, राज्य खड़ा करना है, तो तुम्हें संपत्ति चाहिए होगी। और तुम्हारा दिमाग सुधारने के लिए, तुम्हारा माइंड इंप्रूव करने के लिए तुम्हें आर्ट्स या फिर कला सीखनी होगी कोई। Take your course, get you a place, तुम ऐसी जगह पर जाओ। ऑब्जर्व his honour, जहाँ तुम अच्छे लोगों की, वेल सेटल्ड लोगों की संपत्ति को देख सकते हो। और his grace, उसकी वेल्थ को देख सकते हो। और द किंग्स रियल, और इसके लिए तुम्हारे पास दो रास्ते हैं, या फिर तुम खुद किंग बन जाओ और his stamped face, या फिर उनके राज्य के, उनके किंगडम के सिक्के या फिर मोहर बन जाओ, कॉइन बन जाओ। कंटेम्पलेट यानी सोचो, व्हाट यू विल अप्रूव, तुम क्या बनोगे। फिर John Donne दुनिया के सामने अपना पेन प्रेजेंट करते हैं कि मेरे प्यार करने से किसी को कभी भी हर्ट हुआ है, किसी को कोई नुकसान हुआ है, तो फिर क्यों मुझे लोग इतना कोस रहे हैं। इसलिए वो यहाँ कहते हैं alas alas who is injured by my love, कि मेरे प्यार से किसी को क्या कोई इंजर्ड हुई है, किसी को कोई नुकसान पहुंचा है। What merchant ships have my sighs drowned, क्या कभी ऐसा हुआ है कि कोई व्यापारी के जहाज मेरे प्यार की वजह से डूब गए हो। Who says my tears have overflowed his ground, कौन सा किसान ऐसा कहता है कि मेरे आंसुओं की वजह से उनका खेत है वो डूब गया है, बर्बाद हो गया है। When did my colds of forward spring remove, क्या मेरा प्यार इतना रूखा सूखा या फिर ठंडा है कि उसकी वजह से स्प्रिंग यानी वसंत ऋतु भी चली गई। When did the heats which my veins feel add one more to the plague, मेरी शरीर की गर्मी की वजह से या फिर मेरी गर्मी की वजह से कब ऐसा हुआ कि प्लेग के जो पेशेंट है उनमें बढ़ावा हो गया। सोल्जर फाइंड वॉर्स, यानी सोल्जर पहले की तरह अब भी लड़ते रहते हैं। And lawyers find out still litigious man which quarrels move, और लॉयर को अभी भी ऐसे इंसान मिल जाते हैं जो झगड़ालू है, आपस में झगड़ा करते रहते हैं और वकील को उनकी फीस मिल जाती है। Though she and I do love, अगर ऐसा कभी भी मेरी वजह से किसी के साथ नहीं हुआ है तो मैं उसके साथ प्यार कर सकता हूँ।
फिर वो दुनिया के सामने कहते हैं call us what you will तुम हमें क्या कहोगे? We are made such by love हम आज जो कुछ भी बने हैं अपने प्यार की वजह से ही बने हैं। Call her one me another fly अगर तुम मेरी बिलव्ड को एक कीड़ा कहते हो तो मुझे दूसरा कीड़ा कह दो। We are tapers too हम ऐसी कैंडल्स भी हैं। And at our own cost जो कि अपनी खुद की वजह से ही जल जाती है, ख़त्म हो जाती है। And we in us find the eagle and dove यानी हम एक दूसरे में ईगल और कबूतर डव की छवि देखते हैं। यानी पोएट कहते हैं कि मैं ऐसा ईगल हूँ जो मेरी बिलव्ड है, उसे देखता ही रहता हूँ, एक गेजिंग करता रहता हूँ, स्टेयरिंग करता रहता हूँ, और उसकी बिलव्ड है उसे डव यानी कबूतर के जैसा शांत बताया गया है। The phoenix riddle hath more wit. अब ये फिनिक्स है वो एक मिथ है, एक मिथ के अकॉर्डिंग यानी एक ऐसे ग्रीक माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग ऐसा बर्ड है जो कि एक बार जलने के बावजूद फिर से खड़ा हो सकता है, उड़ सकता है। तो पोएट बताते हैं कि ये फिनिक्स का रिडल है वो इस बात का गवाह है, we too being one are it, हम भी ऐसा कर सकते हैं। We die and rise the same, हम मर भी सकते हैं और मरने के बाद फिर से ज़िंदा भी हो सकते हैं, राइज हो सकते हैं। And prove mysterious by this love. और हकीकत में ऐसा कुछ होता नहीं है, बट पोएट कहते हैं कि हम अपने प्यार के बलबूते पर, प्यार के पावर के बलबूते पर हम ऐसा कर सकते हैं, दुनिया के सामने हमारा प्यार प्रूव कर सकते हैं। We can die by it if not live by love. फिर कहते हैं अगर ये दुनिया हमें हमारे प्यार के साथ जीने नहीं देती तो हम मर जाएंगे प्यार की वजह से। And if unfit for tombs and hearse, अब पहले and if unfit for tombs यहाँ तक का ट्रांसलेशन करते कि हम हमारी कब्र पर लिखी जाने वाली महान जो गाथाएं हैं, अच्छे काम हैं, इतना तो अच्छा हमने काम किया नहीं है और इसके लायक भी हम रहे नहीं, ना ही हीयर्स our legend भी, ना ही हम ऐसे कोई हीरो है कि हमारी कहानी अब दूसरे को सुना सके। If will be fit for verse, सिर्फ और सिर्फ हमारी कहानी है वो पोएट्री में फिट बैठ सकती है। And if no piece of chronicle we prove, हाँ माना कि हमारी जो प्रेम कहानी है वो कोई बड़े से क्रॉनिकल्स में नहीं आ सकती या फिर इस पर बड़ा क्रॉनिकल नहीं लिखा जा सकता, लेकिन we will bind in sonnets pretty rooms, हम छोटी सी पोएम्स में अच्छी तरह से फिट हो जाएंगे। As well a well wrought urn becomes, यहाँ पोएट कहते हैं कि हमारी जो राख है the greatest Ashish, वो ग्रेटेस्ट बनेगी, इतनी ग्रेटेस्ट। देखिए जनरली हम ऐसा मानते हैं कि इंसान के मरने के बाद उसकी जो राख होती है वो ग्रेट होती है, तो पोएट यहाँ कहते हैं कि सिर्फ हमारी दोनों की जो राख है एक कलश में, अर्न यानी सिर्फ कलश के जितने छोटे पात्र में भरी होगी, लेकिन वो पूरे कब्रिस्तान के जितने भी इंसान हैं उसकी राख से भी ग्रेटर होगी।
And by these hymns all shall approve और मेरे इस कहानी से, इस जो Poem है, उससे ये दुनिया हमारे प्यार को एक एग्रीमेंट देगी, सम्मति देगी अप्रूव करेगी अस कैनोनाइज फॉर लव और हमें प्यार करने की इजाज़त देगी। एंड दस इन्वोक अस फिर आगे जाके जो आगे की जनरेशन है, वो हमसे प्रार्थना करेगी इन्वोक करेगी। You whom revered love made one another's hermitage हम एक दूसरे के हेरमिटेज बनेंगे। You to whom love was peace that now is rage वो लोग हमें कहेंगे कि तुम्हारे वक्त पर तो क्या था? यानी कहते हैं कि अगली जनरेशन है, अगर उसको प्यार कर दो करने वालों को को हैरान करेगा तो वो क्या कहेगी हमसे कि आपके वक्त पर तो एकदम पीस थी, लेकिन अब सब लोग भड़क गए हैं इससे। Who did the whole world soul contract and draw into the glasses of your eyes that they did all to you epitomize यहाँ जो ब्रैकेट में लिखा गया है, वो मीनिंग है। ऊपर जो लाइन है into the glasses of your eyes यानी कि आप दोनों के आँखों में मानो कि कोई ऐसा मिरर है जिसमें ये पूरी दुनिया है, वो सच्चे प्यार की डेफिनेशन देख पाएगी। Countries downs courts beg from above यानी कि ये देश, हमारा शहर और कोर्ट्स यानी राज दरबार, ये सभी आपके सामने भीख मांगेंगे। किसकी? और पैटर्न ऑफ़ योर लव तुम्हारे प्यार की, तुम्हारे प्यार के पैटर्न की। गाइज़ ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो का explanation अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.